आप भी अगर अपनी चिंता और तनाव को दूर करना चाहते हैं तो सुनिए ये कहानी, सोच। सबको गिला है, बहुत कम मिला है। जरा सोचिए, जितना आपको मिला है उतना कितनों को मिला है। इसी विचार पर आधारित है हमारी आज की ये कहानी। तो सुनिए कहानी। एक व्यक्ति कई दिनों से बड़ी चिंता में चल रहा था, जिसके कारण वह काफ़ी चिड़चिड़ा तथा तनाव में रहने लगा था। वह इस बात से बहुत परेशान था कि पूरे परिवार की ज़िम्मेदारी उसी के ऊपर थी। आए दिन किसी न किसी रिश्तेदार का उसके यहाँ आना जाना लगा ही रहता था और सारे खर्चे का भार उसी के सिर पर था। इन्हीं सब बातों को सोच सोच कर वह काफ़ी परेशान रहता तथा बच्चों को भी इसी गुस्से में अक्सर डांट देता था तथा पत्नी से भी किसी न किसी बात पर उसका झगड़ा चलता ही रहता। एक दिन उसका बेटा उसके पास आया और बोला, पिताजी, मेरा स्कूल का होमवर्क है, उसको पूरा करा दीजिए। वह व्यक्ति तो पहले से ही चिंता में था तो उसने बेटे को डांट कर भगा दिया। लेकिन जब थोड़ी देर बाद उसका गुस्सा थोड़ा शांत हुआ तो वह बेटे के पास गया। तो देखता क्या है कि बेटा रो रो कर सो गया है और उसके हाथ में उसके होमवर्क की कॉपी है। उसने कॉपी को लेकर देखा और जैसे ही उसने कॉपी को बंद करके रखना चाहा, उसकी नज़र होमवर्क के टाइटल पर चली गई। होमवर्क का टाइटल था, वे चीज़ें जो हमें शुरू में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, लेकिन बाद में वे हमारे लिए बड़ी अच्छी साबित होती हैं। इस टाइटल पर बच्चे को एक पूरा पैराग्राफ लिखना था, जो उसने लिख लिया था। उत्सुकतावश उसने बच्चे का लिखा पढ़ना शुरू किया। बच्चे ने लिखा था, मैं अपने फाइनल एग्ज़ाम को बहुत धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि शुरू में तो ये एग्ज़ाम मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, लेकिन इनके बाद स्कूल की जब छुट्टियाँ पड़ जाती हैं तो सच में बहुत मज़ा आता है। मैं खराब स्वाद वाली कड़वी दवाइयों को भी बहुत धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि शुरू में तो ये बहुत कड़वी लगती हैं, लेकिन ये मुझे मेरी बीमारी ठीक करने में मेरी मदद करती हैं। मैं सुबह सुबह जगाने वाली उस अलार्म घड़ी को भी बहुत धन्यवाद देता हूँ, जो मुझे हर सुबह बताती हैं कि मैं जीवित हूँ। मैं ईश्वर को भी बहुत धन्यवाद देता हूँ, जिसने मुझे इतने अच्छे पिता दिए, क्योंकि उनकी डांट मुझे शुरू में तो बहुत बुरी लगती है, लेकिन वो मेरे लिए खिलौने लाते हैं जब मुझे घुमाने ले जाते हैं और मुझे अच्छी अच्छी चीज़ें खिलाते हैं। और सबसे बड़ी खुशी मुझे इस बात की है कि मेरे पास पिता हैं, क्योंकि मेरे दोस्त सोहन के तो पिताजी इस दुनिया में ही नहीं हैं। बच्चे का होमवर्क पढ़ने के बाद वह व्यक्ति जैसे अचानक नींद से जाग गया हो, उसकी सोच अचानक से बदल गई। बच्चे की लिखी बातें उसके दिमाग में बार बार घूम रही थी, खासकर वह अंतिम पिता वाली पंक्तियाँ। उसकी नींद उड़ सी गई। फिर वह व्यक्ति थोड़ा शांत होकर बैठा और उसने अपनी परेशानियों के बारे में गहराई से सोचना शुरू किया। मुझे घर के सारे खर्चे उठाने पड़ते हैं, इसका मतलब कि मेरे पास घर है और ईश्वर की कृपा से मैं उन लोगों से बेहतर स्थिति में हूँ जिनके पास घर नहीं है। मुझे पूरे परिवार की जिम्मेदारी उठानी पड़ती है। इसका मतलब है कि मेरा परिवार है, मेरे बीवी बच्चे हैं और ईश्वर की कृपा से मैं उन लोगों से ज़्यादा खुशकिस्मत हूँ जिनके पास परिवार ही नहीं है और वो दुनिया में बिल्कुल अकेले हैं। मेरे यहाँ कोई ना कोई मित्र या रिश्तेदार हमेशा आता जाता रहता है। इसका मतलब है कि मेरी एक सामाजिक हैसियत है और मेरे पास मेरे दुख सुख में साथ खड़े रहने वाले मित्र और रिश्तेदार हैं। हे प्रभु, तेरा बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे माफ़ करना प्रभु, मैं तेरी कृपा को पहचान ही नहीं पाया। इसके बाद उसकी सोच एकदम से बदल गई। उसकी सारी परेशानी, सारी चिंता एकदम से जैसे खत्म सी हो गई। वह बदल सा गया। वो अपने बेटे से लिपट कर आंखों में आंसू लिए उसके पास लेट गया और मन ही मन अपने छोटे बेटे से वो माफ़ी मांग रहा था। बेटे के माथे को चूमकर वो अपने बेटे को तथा ईश्वर को ढेर सारा धन्यवाद देने लगा। दोस्तों, हमारे सामने जो भी परेशानियां हैं, हम जब तक उनको नकारात्मक नज़रिए से देखते रहेंगे तब तक हम परेशानियों से घिरे ही रहेंगे। लेकिन जैसे ही हम उन चीज़ों को, उन परिस्थितियों को सकारात्मक नज़रिए से देखना शुरू करेंगे, हमारी सोच एकदम से बदल जाएगी। हमारी सारी चिंताएं, सारी परेशानियां, सारे तनाव एकदम से ख़त्म हो जाएंगे और हमें मुश्किलों से निकलने के नए नए रास्ते दिखाई देने लगेंगे। दोस्तों, कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तथा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके मेरा प्रोत्साहन कीजिए। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई और अनोखी कहानी के साथ। धन्यवाद।